सभी को मेरा नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Parveen Dhundwa में। फिर हाजिर हैं एक और बड़ी अपडेट के साथ। इस वीडियो में बड़ी अपडेट है साथियों, हरियाणा में कच्चे कर्मचारियों के लिए। जैसा कि आप सभी को पता है, हम एक वीडियो पहले डाल चुके हैं कि कच्चे कर्मचारियों का जो जोब सिक्योरिटी एक्ट आया था, अब वो सिरे नहीं चढ़ पाएगा, ऐसी अब तक की अपडेट थी। लेकिन हम एक उम्मीद की किरण अब भी लगाए बैठे हैं हरियाणा में लाखों कच्चे कर्मचारियों के लिए। वो क्या है साथियों, यदि सरकार चाहे तो अब भी जो पॉलिसी लागू हो सकती है। सरकार को कुछ काम करने होंगे यदि ये सरकार पॉलिसी लागू करवाना चाहती है, और ये पॉलिसी लागू हो जाती है तो निश्चित तौर पर कच्चे कर्मचारियों का जो भविष्य है वो सुरक्षित हो पाएगा और उसका लाभ सरकार को भी देखने को मिलेगा। तो किस प्रकार से जो प्रयास सरकार को करने होंगे और क्या ये सर, प्रयास सरकार करेगी, डिटेल से आपको बताएँगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि पहले वाली वीडियो में हमने ये खबर आपको दिखाई थी कि एक लाख जो कच्चे कर्मचारी, एक लाख बीस हज़ार जो कच्चे कर्मचारी हैं उनको जोब सिक्योरिटी एक्ट का झटका मिल सकता है। लेकिन अभी जो उम्मीद की किरण बाकी है वो ये है कि यहाँ पर जो मुख्य चुनाव अधिकारी है उन्होंने बड़ी अपडेट दी है जोब सिक्योरिटी एक्ट को लेकर। कोई संदर्भ आया आएगा तो चुनाव आयोग से मार्गदर्शन मांग लेंगे मुख्य निर्वाचन अधिकारी। यानी आदर्श चुनाव आचार संहिता के लागू होने के बाद दैनिक सवेरा ने जोब सिक्योरिटी एक्ट के तहत एक पॉइंट बीस लाख कर्मचारियों के आदेश पारित करने या न करने के संदर्भ में मुख्य निर्वाचन अधिकारी पंकज अग्रवाल से पूछा। उन्होंने जवाब दिया, प्रदेश सरकार की तरफ से कोई संदर्भ आएगा तो भारत निर्वाचन आयोग से मार्गदर्शन मांग लेंगे। तो यहाँ पर जो मुख्य उम्मीद की किरण है कच्चे कर्मचारियों के लिए वो बाकी है। यदि सरकार चाहे तो अब भी ये जोब सिक्योरिटी एक्ट का लाभ है कच्चे कर्मचारियों को मिल सकता है। उसके लिए यदि सरकार चाहेगी तो आग्रह भेजा जाएगा मुख्य निर्वाचन अधिकारी सीईओ हरियाणा को कि हमने जो जोब सिक्योरिटी एक्ट कच्चे कर्मचारियों के लिए लाया गया था उसका लाभ हम देना चाहते हैं, और वो लाभ हम राजनीतिक तौर पर नहीं देना चाहते, उनके भविष्य को सुरक्षित करने के लिए वो लाभ देना चाहते हैं। यदि ऐसा सरकार द्वारा प्रयास किया गया और ये मामला जो मुख्य निर्वाचन अधिकारी के पास पहुंचा तो यहाँ पर उन्होंने स्थिति स्पष्ट कर दी है। यदि ऐसा कोई संदर्भ में मामला आएगा तो वो मुख्य जो भारत निर्वाचन आयोग है उसको भेज दिया जाएगा और जैसा उनका फैसला होगा वो लागू कर दिया जाएगा। तो अभी भी आप चाहें तो सरकार तक ये बात पहुंचा सकते हैं कि आप अपनी स्पष्ट मंशा से बिना किसी राजनीतिक लाभ को लेते हुए कच्चे कर्मचारियों के लिए सामाजिक काम करें और भारत निर्वाचन आयोग से ये अनुमति लें कि जो कच्चे कर्मचारियों को ऑर्डिनेंस उन द्वारा जारी किया गया है, उसे तुरंत प्रभाव से लागू किया जाए। यदि ऐसा होता है तो साथियों, आपका जो एक्ट है वो लागू हो जाएगा तुरंत प्रभाव से। और एक बार यदि एक्ट लागू हो गया तो जो सरकार यदि ये रहेगी तो विधानसभा में पारित हो जाएगा। यदि बदल जाती है तो वो भी इसको इस प्रकार से नहीं ठुकरा पाएगी, क्योंकि ये एक एक लाख बीस हज़ार परिवारों का मामला होगा और सरकार इसे निश्चित तौर पर आगे भी इसी प्रकार से लागू रख सकती है। अभी तक ये सूचना हम आपको दे रहे हैं जो हमारे सामने आई है, क्योंकि इससे पहले भी चुनाव आचार संहिता में चाहे वो लोकसभा की हो चाहे विधानसभा की हो, ऐसे बहुत सारे रिजल्ट या नियम कायदे एक्ट लागू हो चुके हैं भारत निर्वाचन आयोग की अनुमति से। यदि भारत निर्वाचन आयोग को इसमें कोई राजनीतिक मंशा नहीं लगी और सामाजिक ताना बाना से ये जो एक्ट है सही माना गया तो आपका एक्ट सौ प्रतिशत लागू होगा। यदि सरकार अपनी कोशिश जारी रखे तो हम सरकार से यही रिक्वेस्ट करते हैं कि जो मायूसी कच्चे कर्मचारियों में एकदम से दौड़ गई है, जो तोहफा सरकार द्वारा दिया गया था और उन्होंने एक आस जगाई थी कि कच्चे कर्मचारियों को अब अट्ठावन साल तक कोई भी खतरा नहीं है, तो उसे न्यू का न्यू साइम लागू किया जा सकता है और उस फैसले पर कच्चे कर्मचारियों का भविष्य सुरक्षित रखा जा सकता है। लेकिन जो सरकार है वो ये प्रयास करेगी तभी जाकर ये काम हो पाएगा। तो साथियों, इस पर जो भी नई अपडेट आएगी वो आपको बता दी जाएगी। तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।